डेली कनेडियन न्यूज बुलिटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्टैक टीवी मैं हुं कौकित पारू की सबसे पहले शामल करेंगे इनीूज हाइटलाइन क्रोना वारस कैनेडा भर में मतासरा अफरात की तादा 30 हो गई ठूडो ने कहा है कि कैनेडियन शौरी इस वारस से मुटालिग फैलाई जानेवाली अफ़ाहों पर कान न धरें पाकिस्तानियों के सहूलत के लिए कैनेड़ा में पाकिस्तानी काउंसल जेनल पेश पेश ऑन्टेरियों के मुक्तलिफ शेरों में खिद्मात परहाम करने के लिए कैम्प्स लगाए जाएंगे आंटेरिया हकूमत और टीचर्स यूनियन के दरम्यान तनाज़ा खतम होने के करीब वजीर तालीम कहते हैं कि नई पेशकर्ष के एक हिस्से के तौर पर तनवाहों में सालाना एक तीसद इजाफा किया जाएगा कोईबेक में चन्द मकामात पर रेल लाइनों की बंदिश ताहाल चारी मुझाहरीन की जानिब से रेल लाइन बंदिश खतम करने के लिए कोई डैड लाइन नहीं दी गई तालिबान के अगवान फौजी चावनी और पुलिस टेक पोस्ट पर हमले 20 अहलकार हलाक हो गए जिसके जवाब में अमरीकी फौज ने भी हमला आवर जंजुओं को निशाना बनाया अमरीकी सदर डौनल्ड ट्राम्प का तालिबान के नाइब सरबराम अल्ला अब्दलगनी बरादर को टालिफ़ॉन अमरीकी सदर ने यकिन दहानी करवाई कि खैदियों के मौले पर वसीर खार जौप पॉंपियो और शिवगनी से बात करेंगे क्रोना दुनिया के असी मुमालिक तक फैल गया चीन में मजीद 38 अफराद हलाक हो गए दुनिया भर में क्रोना वाइरस के बाइस सियाती संद को महाना 47 अरब डॉलर का नुकसान हो रहा है हैडलाइन सापने जौनी खबरों के तफसील शामल करेंगे स्प्रेक के बाद कुछ बात करेंगे कैनेडियन वजीर आजम जौस्टिन टूडो का कहना है कि क्रोना वाइरस एक हकीकी चैलन्ज है ताहम कैनेडा में इसके हच्चात कम है और विफाक की हकुमत इस हवाले से सुरतिहाल को देख रही है जानते हैं इस रपोर्ट में कैनेडियन वजीर आजम जौस्टिन टूडो कैनेडियन अवाम की होसला अवजाई कर रहे हैं ताके वो क्रोना वायरस से खुद को और अपने खानदानों को बचा सके और इस हवाले से पहलाई जाने वाली अफ़ाहों से बचे रहें कینडी वजीर आजम जस्टिन टूडो का कहना है कि करोना वायरस एक हकीकी चैलन्ज है ताहम कैनडा में इसके खच्चात कम है और विफाकी हुकूमत इस हवाले से सूरतिहाल को देख रही है उन्होंने कहा कि कैनडा में करोना वायरस के केसिस की तादा 30 है जबकि दुनिया भर में 92,196 अफराद इस से मतासिर है 3,139 अफराद इस वायरस से हलाक हो गए है उन्होंने कहा कि अभी तक कैनडा में इस वायरस से कोई हलाकत नहीं हुई है ताहम हालिया दिनों में ऑन्टेरियों में 20 के करीब करोना वायरस से मतासिर मरीज से हत्याब हुए है जबकि 45 के हवाले से तहकीकात की जा रही है टोडो ने कहा कि कैनेडियन शहरी इस वायरस से मतालग पहलाई जाने वाली अफ़ाहों से बचें दूसी जानिब कैनेड़ के वजीर खजाना बिल मौर्णियों ने जी सेवन ममालिक के अपने हम मनसबों के साथ बादशीट की जिसमें आलमी स्था पर करोना वायरस के सबब पैदा होने वाली मौशी सूरत हाल पर गुफटगू की गई एक मुश्टर का बयान में जी सेवन मुज़रा खजाना की जानिब से कहा गया है कि आलमी स्था पर वो करोना वायरसे निमटने के लिए तैयार है जबके इस सलसले में मौशी स्था पर भी दामात किये जाएंगे कुछ बात करते हैं पाकिस्तानी कौनसिलेट की जानिब से ऑन्टेरियो के मुखतलिफ आलाकों में लगाये जाने वाले कैमपों में पाकिस्तानों को मुखतलिफ की सहूलियात पर रहाम की जाएंगी वजीर जानते हैं इस रिपोर्ट में वजीर आजम के विजन और वजीर खाजा के हिकमात की रौश्णी में कैनडा में पाकिस्तानी हाई कमिशन की जानिब से वहां बसने वाले पाकिस्तानयों को सहूलत पराम करने के लिए अगदामात किये जा रहे हैं इस सलसले में ऑंटेरियो में मुख्तलिफ मकमात पर कैम्प लगाय जाएंगे जिन में पाकिस्ताने को मुख्तलिफ सहूलियाद दी जाएंगी मिल्टन में शेरवर्ट कम्यूनिटी सेंटर में हफ़ता 28 मार्च को दोपहर 12 से 7 जबके लंदन में साउथ लंदन कम्यूनिटी सेंटर में सुब 10 से शाम 5 बजे तक 4 अपरेल को कैम्प लगाया जाएगा आपको बताएं ऑंटेरियो के वजीर तालीम का कहना था कि हमने एक बार पर टीचर्स यूनियन को मजाकरात की मेज़ पर वापस आने को कहा है क्योंकि अब हम उन्हें मुनासिप पेशकर्श कर रहे हैं वजी जानते हैं इस रिपोर्ट में ऑंटेरियो की प्रोग्रेसिव कंजिवेटिव हकूमत अपनी मुतनाजा क्लास साइज और ई-लर्निंग लाजमी करार दी जाने वाली पॉलिस्यों की हमायत कर रही है जो कि सूबे की तालीमी यूनियनों के साथ तनाज़े को खतम करने की कोशिश है सूबे के वजीर तालीम स्टीफन लीचे की जाने से कहा गया है कि ऑंटेरियो के हाई स्कूल में क्लास साइज बढ़ाए जाएंगे उन्होंने कहा है कि हुकूमत की लाज़मी ई-लर्निंग पॉलिसी जिसमें हाई स्कूल के तल्बा को डिपलोमा के हिसूल किने दो आलनाइन कोर्से करना होते हैं उसे भी तबदील किया जा रहा है उन्होंने कहा कि हमने कौई सो दिनों तक मजाकरات की अब मौबला अदालत में हमने तल्बा के मुफाद में एक अहम फैसला किया है उन्होंने कहा कि नए पेशकुर के एक ख़से के तोर पर तनुभाहों में सलाना एक ठीजस्ट इसाफा किया जाएगा वजीर तालिम का मजीद कहना था कि हमने एक बार फिर टीचर्स जूनियन को मजाकरात की मेज़ पर वापिस आने को कहा है क्योंकि अब हम उने मुनासिप पेशकर्ष कर रहे हैं ताकि वो मुहाइदा किया जा सके जो वालदेम की खौईशात के मताबक और तल्बा के मुफाद में हो मीडिया रिपोर्ट्स के मताबक ऑंटेरियो इंग्लिश कैथोलिक टीचर्स असोसियेशन की सदर की जाने से कहा गया है कि हम हकुमत की इस नई पेशकर्ष को कुबूल करने के लिए तयार है मुहाग केमिनिटी ने उन रेल नाइनों को बंद किया हुआ है जोने मालबरदार और मुसाफिटरी ने कैनेडियन पैसिफिक को बूर करने के लिए इस्तिमाल करती है कोईबेक में गोनवा के और लेस्टोगेच के मुझाहिरीन की जानिब से वेट सुईट एन की हमायत में रेल नाइनों की बंदिशता हाल चारी है जबके मुहाइदा होने के बावजूद इस बात का फैस्टा नहीं किया गया है कि रेल नाइने कब तक बंद रहेंगी बंदिश खतम करने के लिए कोई डैड लाइन नहीं दी गई ताम उनके एक चीफ की जानब से कहा गया है कि लोगों को लगता है कि जल्द कोई फैसला होना चाहिए ये हमारे लोगों पर ही मुनहसर है कि वो क्या चाहते है कि मुझारे को खतम करना है या जारी रखना है दूसी जानब कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन टूडो का कहना है कि वो जानते है कि शुमाली बिर्टिश कोलंबिया में मुतनाजा कुदरती गैस पाइपलाइन मसले के हल के लिए लोग बेचैन है लेकिन वेट सुट एन के लोगों की रिवायात का इहतराम भी जरूरी है टूडो ने कहा कि हम जानते हैं कि सद्धियों की पस्मांदगी जाबराना नाकिस हुकूमती पॉलिसीज ने ऐसी सूरतहाल पैदा कर दी है जो नाकाबले बरदाश है कुछ बात करेंगे तालबान जन्जूओं ने सूब गंदूज में अगवान पॉज की चाउनी पर हमला कर दिया दो तरफा फारिंग में 16 अगवान पॉजी हलाक हो गए जबके अगवान हुकाम ने तालबान जन्जूओं के हलाक होने का भी दावा किया है तालबान के अगवान पॉजी चाउनी और पॉलिस टेक पोस्ट पर हमले में मचमुवी तोर पर 20 अहलकार हलाक हो गए जिसके जवाब में अमरीकी पॉज ने भी हमला आवर जन्जूओं को निशाना बनाया आलमी खबर साइदारे के मताबिक तालबान जन्जूओं ने सूबे गंदूज में अगवान पॉज की चाउनी पर हमला कर दिया दो तर्फा फारिंग में 16 अगवान फॉजी हलाक हो गए जबके अगवान हुकाम ने तालबान जन्जूओं के हलाक होने का भी दावा किया है ताहम तादात नहीं बताई गई इसी तरह कंदोज में ही तालिबान जंजों ने एक चेक पोस्ट पर फारिंग करके चार पुलिस हलकारों को हलाक कर दिया दोनों कारवाईयों के बाद तालिबान अपने हमरा अख़वान फौज कास्तेहा भी ले गए जबके तालिबान ने दस अख़वान अहलकारों को यरगामाल बनाने का भी दावा किया है तालिबान के यह हमले गुजशता रोस तर्जमान तालिबान जबी उल्ला मुजाहिद के इस बायान के बात किये गए हैं जिसमें उन्होंने इंट्रागवान मुजाकरात से कबल सेक्यूर्टी फोर्सिस पर हमले चारी रखने का इंदिया दिया था ताहम अमरीकी फोर्सिस ने सूब हल्मिंद में तालिबान जञजू को निशाना बनाया है ये जजजू अगवान सेक्यूर्टी फोर्सिस को बिला जरूरत निशाना बनाने में मुलाविस थे पेंटागॉन का मजीद कहना था कि तालिबान अफ़ानिस्तान में घर जरूरी हमलों से गुरेस करें कुछ बात कर लेते हैं अमरीकी सदर डॉनल टरंप ने कहा है के मेरी तालिबान रहनुमा से अच्छी गुफटगू हुई है हमने तशद्ध के खाक में पर इतिफाक किया उन्हों ने कहा कि अमरीका भी तशद्ध नहीं चाहता अब उद देखते हैं कि क्या होता है अमरीकी सदर डॉनल टरंप ने तालिबान के नाइब सरबरा मुला अब्दलगनी बरादर को टालिफ़ून किया अमरीकी सदर ने तालिबान राहनुमा को यकीन दहानी करवाए कि कैदियों के मौमने पर वजीर खरजम आइक पॉंपियो अश्रफगनी से बात करेंगे मीडिया रिपोर्ट के मताबिक तर्जमान तालिबान से दोहा के मुकामी वक्ते मुताबिक दुपहर दो बजे दोनों राहनुमाओं की 35 मिनट तक गुफटगु हुई इस मौके पर जल्म-खलिलजाद भी मौजूद थे तर्जमान ने इस हवाले से तस्वीर भी जारी की उधर वाइट हाउस के साउथ लॉन में मीडिया से गुफटगु करते हुए सदर ट्राम्प ने कहा कि मेरी तालबान रानुमा से अच्छी गुफटगु हुई है हमने तशदु के खात्मे पर इत्फाक किया उन्होंने कहा कि अमरीका भी तशदु नहीं चाता अब देखते हैं कि क्या होता है तालबान के सियासी दफ्टर के तर्जमान सुहेल शाहीन ने कहा कि अमरीकी सदर ने इस मौके पर कहा कि मुझे आज से बात करके खुशी हुई आप लोग अपनी सरजमीन के लिए लड़ रहे हैं अमरीका तबील अरसे तक अखवानिस्तान में रहा है लेकिन अब इन्खला हर एक के मुझे है मुल्ला बरादर ने कहा कि अगर अमरीका मुहाइदे की पाबंदी करेगा तो इसके इंतहाई मुस्पत असरात होंगे मस्तग्मिन में अमरीका से अच्छे तालुकात के खाहा है अजाद हुकूमत का कायाम अखवानियों का हक है इससे कबल दोहा में तालिबान रहनुमाओ खलीलजाद के माबेन मुहाइदे के बाद की सूरत हाल और रुकावट उसे मुतालिक मुझाकरात हुए खबर शामल करते हैं करोना वायरस के हवाले से आपको बताएं करोना ने असी मुमालिक में पंजेगार लिए चीन में मजीद 38 अफराद हलाकत के बाद मरने वालों की तादाद 2980 हो गई चुनुभी कोरिया में 142 नए केसिस रिपोर्ट हुए है करोना दुनिया के असी मुमालिक तक फैल गया चीन में मजीद 38 अफराद हलाक हो गए चुनुभी कोरिया में हलाकतों की तादाद 35 हो गई आलमी बैंक ने करोना से निमटने के लिए 12 बिलियन अमरीकी डॉलर पैकेज का ऐलाम कर दिया सौधिय अरब ने अमरा जायरीन पर पाबंदी में 31 मार्च तक तोसी कर दी जमायमा गोर्ड स्मित ने टुइट की है कि करोना की शिकार मुच्टबा पडूसियों को एम्बूलंस में ले जाया गया है करोना ने असी मुमालिक में पंजेगार लिये चीन में मजीद 38 अफराद के हलाकत के बाद मरने वालों की तादाद 2981 हो गए जनुबी कोरिया में 142 नए केसिस रिपोर्ट हुए है मतासरीं की तादाद 5,328 हो गई जबके हलाकत की तादाद 32 तक जा पहुँची दुनिया भर में करोना से हलाकत की तादा 3,168 हो चुकी है 92,883 अफराद बिमार पढ़े है आलमी बैंक ने करोना से नमटने के लिए 12 बिलियन अमरीकी डॉलर पैकेज का ऐलाम कर दिया एरान में करोना वारस से 77 अफराद हलाक 23 अरकीने पारिमेंट से में 2300 बिमार हो गए दुनिया भर में करोना वारस के बाइस सियाहती सनत को महाना 47 अरब डॉलर का नुकसान हो रहा है वर्ल्ड टूरिज्म ट्रैवल ऑगनाईजेशन के रिपोर्ट के मताबक करोना वारस से आलमी सियाहती सनत शदीद नुकसान की जद में आ गई है दुनिया भर से सियाहों ने अपनी परवाजें, होटल और दिगर तफरीही बुकिंग मनसूख करा दी है जिससे सियाहती सनत को महाना 47 अरब डॉलर का नुकसान हो रहा है साल 2018 में सियाहती सनत का हजम 1700 अरब डॉलर था इसके साथ ही टैग टीवी के पाकतान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद खबरों आपडेट्स के लिए देखते रहे टैग टीवी